हलो बच्चों वेलकम बैक टू सीबसी में सब्सक्राइब गुपता बच्चों आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं सीबसी बोर्ड ने कुछ चेंजमेंट किये हैं अपनी डेट सीट में तो उसी अपडेट के बारे में इस वीडियो में हमनों डिसस करने जा रहे है ठीक है तो आराम से देखिए इस वीडियो को और समझे चीजों को कैसे का उनकों से डेट समारी चेंज हो गई ही ठीक है यह जो फास्ट हमारे पास डेट सीट है वो सेकेंड ऑफ को रिलीज हुई थी और एक डेट सीट आज सीविसी ने रिलीज की है तो वो जो डेट सीट है 5th of March है 5th of March को उनकों सीविसी ने रिलीज किया है ठीक है तो यह हमारे पास new one है and this is the old one ठीक है तो हम चलिए बात करते हैं कुछ सबसे पहले अगर हम बात करें अपने पेपर हिंदी की इंग्लिस की बात करें तो इंग्लिस देखिए यहां पर पहले 6 हमारा पहले पेपर य रचों और यह देखिए 6 में हमारा है यहां पे है ना और हमारा जो फिते है date see उसमें भी हमारा जो फेपर है जुट ही हो रहा है तो इंग्लिस में कईब の हमारा नहीं हुआ है ठीक है अगर हम करें अपने हिंदी की तो हिंदी पहले जो हमारा पizes पर था तेंथ में था ठीक की बारे इस करें यस तो आप हमारे पास बात आती साइंस की तो बच्चों साइंस का जोcryention पर था पहले हमारा जो साइंस का पर था ओ था 15 और 15th मेंत ता यह कै बढ़ गई है आप जो हमारा पे पर हैसा इसका कितने तरीक को कर दिया गया है 21st को कर दिया गया मतलब हमको approximately कुछ नहीं तो 15 से 21 it means one week का time मिल गया है मतलब यह क्या हुआ कि science का जो paper है उसकी date जो पहले थी वो थी कितनी 15th में थी तो 15 में एक से change हो करके अभी क्या हो गई है यह हो गई है 21st of May ठीक है उसके बाद अगर हम दूसरे subjects की बात कर लें तो यहां पर home science हमारा 20 में को है home science से 20 में को है कोई changement नहीं हुआ है चीक है उसके बाद अगर हम बात करें maths की तो बच्चों maths का जो पहले paper था हमारा वो था हमारा बच्चों 21st में को 21st में को maths का paper था और अब according to updated sheet हमारा जो maths का paper है वो second June को हो गया है हमारा maths का paper अब कब हो गया second of June को हो गया see this thing यह हमारा paper कब हो गया second June को इसका मतलब हमारा changement किस में हुआ है maths में हुआ है maths में changement क्या हुआ है बच्चों कि पहले जो paper हमारा हो रहा था कितनी तारीक को बच्चों हो रहा था पहले पेपर हमारा पहले जो पेपर हमारा था 21st में को 21st में से वो चेंज हो करके जो पेपर हमारा 21st में को हो रहा था वो चेंज हो करके अब हमारा होगा 2nd of June को इसका मतलब इसमें भी हमको प्लस वन बीक का टाइम मिल गया है तो इसमें मैं बच्छे से प्रिप्रेशन कर सकते हैं अपने मैज की ठीक है उसके बाद अगर हम बात करें कम्प्यूटर की तो कम्प्यूटर का जो हमारा पेपर है आप देख सकते हैं कि कम्प्यूटर इसमें कितने हैं 7 जून को था तो 7 जून को ही हुआ है मतलब हमारा अगर बात करें जो important subject हमारे थे मैं तो science इसमें हमको एक वीक का extra time मिल गया ठीक है और अब हम बात करते हैं class 12 के लिए तो class 12 में देखते हैं क्या changement हुआ हमारे पास let's see for the class 12 तो बच्चों class 12 के लिए अगर हम बात करें let's see for the class 12 also yes तो this is the यह जो हमारे पास इस side में open है यह आप देख पा रहोंगे this is the old one old है यह और इस side में जो open है यह new वाली है ठीक है तो अब यहाँ डिसस करते हैं कुछ चीज़ें देखते हैं फ़हला पेपर जो हमारा था बच्चों English का था वो था fourth of me को तो यहाँ पर भी fourth of me है मतलब no changement यह देखिए हमारा English का पेपर था और यह हमारा English का है है fourth of me को था okay fine no issue ठीक है अब अगर हम बात करें second part की तो यहाँ पर taxation taxation ठीक है चलिए हम बात करते हैं physical education की physical education जो पेपर था हमारा उसकी rate जो थी कितनी थी six yes just a second let me see what is the date is written here yes 8 में तो physical education का जो पेपर था हमारा बच्चों 8 में को था तो वो same date पे है no changement यह देखिया physical education and physical education no changement इसमे चैंजमेंट कोई भी नहीं हुआ ठीक है उसके बाद अगर हम बात करें second subject की देखते हैं हमारा business studies यह business studies हमारा 12th को था 12th of में को same date है no issue कोई भी changement नहीं हुआ है business studies में भी यह देखिया आप यहां पर भी यह 12th को ही मारा देख रहा है इसमें business studies यह देखिये है यह 12th को ही है मतलब इसमें भी चैंजमें नहीं हुआ है उसके बाद बात करेंगर अपने physics के paper की तो यहां पर physics का paper पहले था 13th में 13th को 13th को physics का paper था और अब अगर हम updated में देखें अपने तो updated में हमको दिख रहा है कि हमारा physics का paper कितनी तारीक को लगा हुआ है let me see तो यहाँ पर तो यह chemistry दिख रहा है not the physics one so let's see where the physics I think they have extended the date for the physics let's see for physics yes I am right they have extended the date for the physics see this is the extended date for the physics और इन्होंने physics का जो paper है वो लगा दिया है 8th of June को इसका मतलब क्या हुआ बच्चों यहां पर समझे इस चीच को कि पहले हमारा paper था 13th of May को 13th May को हटा करके इन्होंने 13 में से हटा करके इन्होंने 2nd of June को लगा दिया फिजिक का पेपर इसका मतलब इसमें भी तुमको बहुत धिर साथा हमारा था 18th को 18th को हमारा chemistry का paper था और अब हम बात करें इधर अपडेटेट में तो no changement chemistry हमारा same रहेगा 18th को ही रहेगा ठीक है उसके बाद अगर हम बात करें next उसके paper की देखें अगर हम लोग तो यहां पर बात आती है 24th में को बायोलोजी था तो यहां पर देख लेते हैं हमनों बायो की बात कर लेते हैं बायो 24 को था यस तो बायो 24 को ही है no changement in bio see this is the 24 in the both updated one and the previous one ठीक है मैस का paper हमारा 31st में को था पहले देख लेते हैं हमारा मैस का paper कब था यस तो मैस का paper जो था यस मैस का जो paper था हमारा पहले फस्ट आप जून फस्ट आप जून को था मैस का पर मेरा फस्ट आप जून को था हम लोगों का class 12 का मैस का जो पेपर था यह था 1st of June को यहां पर देखिए आप लोग यह दिख रहा है आपको मैस का पेपर यह 1st of June को था और यहां पर इन्होंने जो पेपर कर दिया है बच्चों मैस का वो कर दिया है 31st में को यह गलत चीज़ की इन्होंने एक्स्टेंड कर दी चलिए देखते हैं कोई बात ने जो भी है हम लोग कुछ नहीं कर सकते हैं इस चीज़ में ठीक है तो इन दो पेपर में चेंजमेंट हुआ हैं सो बच्चों आई होप आप बोगों इन्फोर्मेशन अच्छी लगी होगी ठीक है तो अगर आप लोगों को ऐसी इन्फोर्मेशन की अप्डेट चाहि मिलते हैं ने वीडियो